और ये बंदा परिशान है के रहा चोथी बार डलवा रहा हूं भाई फोल्डर अगर आप अच्छी तरह डाल दो तो अच्छी बात है कि दोस्तों आज मोबाई लिपेरिंग वालों कुछ चलाकियों के बारे में आज आपको बताने वाला हूं ध्यान से देखिएगा वीडियो यह ओपो 31 है इसका मुझे फोल्डर चेंज करना है इसके फोल्डर में दिक्कत आ गई है बहुत ज्यादा यह फोल्डर कस्टूमर का कहना है कि हपते 10 दिन से प्रोब्लम कर रहा है अपने आप टच काम करने लग और पिछले महीने इसने डलवाया यह फोल्डर इसका अभी मापको खोल के दिखाऊंगा इसका इसने आदा काम करना बंद किया फिर इसने पूरा काम करना बंद कर दिया है टच ने उसके बाद इसने कस्टमार के मारा जब इसका दिमांग खराब हो गया तो तो यह फोलडर तोड़ गया तोड़ दिया अब मैं इसमें दूसरा घॉल्डर दालूँ हूं दिखें फ Stream सबसे पहले बैटरी का पत्ता रिमूब बजी और फोटर फोल्डर डालना सीखना तो आपको मेरी और वीडियो देखनी चाहिए मैंने बहुत सारे फोन की 300-400 वीडियो बना रहे हैं फोल्डर डालने की आप उसमें अपने फोन का मोडल नंबर डालिए और लिखिए फोल्डर करते हैं यह चलाकी करते हैं कि इसके पीछे जो पनी लगी है यह इस्टिकर लगा हुआ है यह इस्टिकर नहीं हटाते हो वह जानबूच के नहीं हटाते है यह इस्टिकर नहीं हटाने का मतलब यह होता है कि आपका जब हाथ टच होता है न तो टच चलता है वह आपके हाथ के अर्थ से टच चला करता है ठीक है चलता और अर्थ इस पत्ते में होता है ठीक है इस पत्ते को अर्थ देना जरूरी होता है इस ग्राउंड से इस लोहे से जो लोहे की प्लेट पीछे लगी हुई ना कवर लगा लोहे का इससे ग्राउंड देना होता है यहां पर यह टेप लगी नहीं पर टाच होनी चीए अब ये इस बंदे ने क्या किया इस ने देखिए ये पनि है ना उटनी चीए थी अटाई नहीं आगी इसकी वजह से इस फॉल्डर में दिक्कत आ गई यह देखिए यह आपके सामने उता रहा गई इसका फोल्डर ही है ठीक है और ये उस बं मेरे फोन में जो डाल रहे हैं मुझे दिखा के डाल क्या डालेगा तो आप उसे बोल दीजेगा कि जो फोल्डर में यह लख्याई यह न पनी इसकी ग्राउंड की पनी यह हटा कि जब लगई हो फोल्डर नहीं तो फोल्डर मत लगई हो वर्ना भाई सब आपका नुकसान हो हो जाएगा आपका फोल्डर चलेगा 15-20 दिन उसके बाद अपने आप काम करने लगए और फिर उसके बाद फिर आपको प्रोब्लम आईगी घोष्ट अचकी और फिर आप सोचोगे कि यार क्या हो फोन के अंदर और फिर आप दुबारा जाओगे न दुकान पे तो आपको यह टेप लगी हुई है और यह टेप लगी है ठीक मैं इसको हटाओंगा उसके बाद इसका फोल्डर पेश्ट करूँआ वरना मैं पेश्ट करूँगा यह पन्नी अटा दिया उसके बाद यह वाला जो इस टिकर है ना इसमें थोड़ा गम भी लगा होता है और इसको यहां चिपका देना है यह बहुत सारे जान बुझ के दुकांदार करते नहीं है तो आप खुलके बोलिएगा कि भाई यह काम कर दे वरना फोल्डर मत लगए यह मेरे फोल में अब यह लगाने के बाद है भाई साब इतनी गारेंटी दे रहा हूं कि फोन का टूट जाएगा उसक चिपके ना इधर यह ग्राउंड मिल गया इसको पते को आपका टच प्रोपर वर्क करेंगा कभी भी प्रोल्म नहीं करेंगा तूट भी जाएगा न उसके बाद भी एक तच सही काम करता रहेगा आपका है ना और फोल्डर भी अच्छा काम करेंगा आपके कलर कलर सब तो इसका फोल्डर डाल देंगे हम कोई दिक्कात नहीं मगर आप उस चीज का ध्यान रखिए पनी जरूर रटवा लिजिए गा उसके बाद ही अपना फोल्डर पेश्ट कराना यह पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके अपने हाथों को रोका मत करो यार चैनल को सब्सक्राइब करो आगे बढ़ाओ चैनल को फिर दो को मैं आपको क्या क्या चीजे बताता हूं इतने धांदले बाजी होती है मार्केट में इस मुवाइल मुवाइल रिपेरिंग लाइन में कि आप सारी सीख जाओगे और जो बंदा मेरे चैनल देखता होगा वो बंदा नहीं का सकता कभी भी जिन्दगी में ठीक है कहीं भी कोई भी बंदा उसे बेकूप नहीं बना सकता फोरन आप बोल दोगे कि यह ऐसा नहीं होगा बाई जाओ इसके पैसे इतने आपको एक तो प्राइज भी साड़े पांसो रुपे है ठीक है कोई आप से मांगे ना पंद के लिए जय हिंद और जय भारत